हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम TGT natural science मेल का जो एग्ज़ाम हुआ था 2018 में, उसके reasoning के क्वेश्चन करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला गया choose the odd figure in the series. तो हमें बताना है कि इसमें से कौन सी फिगर ऑड होगी, मतलब कि अलग होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको ए फिगर दिख रही है, यहाँ पर जो सर्कल है हमारा इस वाले पॉइंट पे बन रहा है, इसी तरीके से बी पे भी और सी पे भी, लेकिन डी पे क्या है, ये नीचे की साइड बन रहा है, ठीक है। तो ये हमारा अलग हो जाएगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है क्वेश्चन, इसमें बोला गया find the odd pair of the numerals. हमें बताना है कि कौन सा इसमें से ऑड होगा, ठीक है। तो अब उसके लिए हम क्या करेंगे, देखिए फर्स्ट वाले में अगर मैं रिलेशन देखूं तो यहाँ पर है फिफ्टीन फोर्टीन, ठीक है। अब फिफ्टीन फोर्टीन, इसके बाद क्या आता है, थर्टीन आता है, इनके बीच में डिफरेंस कितने का है, वन का है, ठीक है। अब अगले में देखूं तो एट और सेवन, इनके में भी डिफरेंस वन का है, तो अगला क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा, तो ये भी सही है। अब इसी तरीके से फोर्थ वाले में भी अगर मैं रिलेशन देखूं तो सिक्सटीन फोर्टीन, इनमें डिफरेंस कितना है, टू का है, तो इसका अगला क्या होना चाहिए, दो अगर मैं कम करूं तो बारह होना चाहिए, तो ये भी हमारा सही होगा, ये भी सही होगा, ये भी सही, लेकिन इसमें ये रिलेशन अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगले क्वेश्चन में बोला है आपके मित्र ने हाल ही में प्रथम वर्ष बीए में कॉलेज में दाखिला लिया है। आप देखते हैं कि सीनियर उसे परेशान कर रहे हैं। इस स्थिति में इस स्थिति से निपटने के लिए आप अपनाए जाने वाला सबसे अच्छा तरीका क्या होगा? तो सबसे अच्छा तरीका क्या होगा, इस जानकारी को कॉलेज के प्रधानाचार्य के ध्यान में लाना, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है एनी अगला क्वेश्चन है animal always has, identify the best option that suit the statement. तो एनिमल के पास हमेशा क्या होता, हर एनिमल के पास क्या होता है, हार्ट होता है, ठीक है। तो अगला देखते हैं, find the odd pair of the word. तो इसका आंसर हो जाएगा कार्नियोलॉजी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, what will be the next term in the following series. तो इस सीरीज में नेक्स्ट टर्म क्या होगी वो देखनी है। देखिए फोर, फोर के बाद फाइव दे रखा है, फिर ट्वेल्व है, फिर थर्टी नाइन है, फिर वन सिक्स ज़ीरो है, ठीक है। तो अब इसमें देखिए यहाँ पर जो है फोर इंटू वन प्लस वन किया गया है, ठीक है। तो अगला फाइव आ जाएगा। अब फाइव को अगर मैं टू से मल्टीप्लाई करूं और टू ऐड कर दूं तो हमारा ट्वेल्व आ जाएगा। इसी तरीके से ट्वेल्व को थ्री से मल्टीप्लाई करूं और थ्री ऐड कर दूं तो ये आ जाएगा। तो हमें इसमें इस ये लाने के लिए करना थर्टी नाइन को फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और फोर ऐड करना पड़ेगा, तो हमारा वन सिक्सटी आ रहा है। तो अगला लाने के लिए क्या करना पड़ेगा, वन सिक्सटी को फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और फाइव ऐड करना पड़ेगा, तो हमारा कितना आ जाएगा, आठ सौ पाँच आएगा। तो इसका आंसर हमारा सेकंड वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले में बोला है find the embedded figure given below from the option. तो ये वाली फिगर बतानी है कि किस शेप में होगी, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हमारा है वो डी वाला है, इसके अंदर हमारे पास ये फिगर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले में बोला है at present the ratio of the age of X and Y one is to two. तो एक्स और वाई की जो एज है प्रेजेंट में वन और टू दे रखी है रेशो में, ठीक है। तो एक्स की एज ले ली मैंने वन ए और वाई की एज ले ली मैंने टू ए, ठीक है। अब बोला है कि five year hence the ratio will become two is to three, तो पाँच साल बाद तो प्लस पाँच दोनों में ऐड हो जाएगा। तो इन दोनों का जो रेशो है ए प्लस फाइव अपॉन में two A plus five equal to और टू अपॉन में थ्री। तो इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, three A plus fifteen equal to four A plus ten, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा कितना, ए इक्वल टू फाइव। तो ए की वैल्यू तो हमारे पास फाइव आ गई और पूछा क्या है, एक्स की प्रेजेंटेज। तो एक्स की प्रेजेंटेज थी वन ए, तो one into five equal to five years, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में बोला है यदि एक घड़ी को छः बजाने में छः सेकंड लगता है तो दस बजाने में कितना समय लगेगा। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ten four by five second. अगला क्वेश्चन देखते हैं, choose the similar figure in the series. तो सिमिलर फिगर बतानी है कौन सी होगी। अब देखिए यहाँ पर जो है ऊपर वाले सर्कल में एक डॉट है, यहाँ पर दो डॉट है, यहाँ पर तीन डॉट है। तो अगले वाले में क्या होंगे, यहाँ पर चार डॉट हो जाएंगे और अंदर वाले में एक, यहाँ तीन थे तो यहाँ दो डॉट हो जाएंगे, ठीक है। तो अगला जो आंसर होगा हमारा फोर्थ वाला करेक्ट होगा। अगला देखते हैं, choose the odd figure in the series. तो ऑड फिगर बतानी है कौन सी है। देखिए इसमें भी ये तीनों में शेडेड पार्ट है लेकिन इनमें नहीं है, तो हमारा इसका आंसर सी वाला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें बोला है study the following following carefully and answer the given question. तो हमें यहाँ पर वेन डायग्राम दिया हुआ है और पूछा which region belong to the women who are neither computer engineer engineer nor MCA. तो हमें बताना है कि जो वुमेन्स हैं वो ना तो कंप्यूटर इंजीनियर हो ना एमसीए हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो ये वाला पार्ट होगा, ठीक है, सिर्फ ये वाला, और वो कितना है, एट है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर एट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है the following pie diagram shows information about the crop cultivation from the pulses and grains in the X Y Z state from the year of 2015-16। Read the information and answer the question. ठीक है, तो यहाँ पर एक पाई डायग्राम दे रखा है और यहाँ पर ये बोला है टोटल क्रॉप प्रोडक्शन जो दे रखा है एक्स वाई जेड का वो ये दे रखा है, ठीक है, 23,428 टन। तो हमें पूछा क्या है, how much crop of the green green gram is cultivated in X Y Z during the 2015-16। तो ग्रीन ग्रा-, ग्रीन ग्राम हमारे पास कितना है, 20% है, तो 23428 का हम 20% निकालेंगे, ठीक है, तो हमारे पास जो आएगा वो कितना होगा, वो आएगा हमारे पास 4685.6। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है विजया राजेश की बहन है, राजेश की माँ के भाई की इकलौती बहन का बेटा विजया से कैसे संबंधित होगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं 15वां। अब इस क्वेश्चन में बोला है ए को हम प्लस लिखते हैं, ए का मतलब प्लस है, बी का मतलब माइनस है, सी का मतलब मल्टीप्लाई है। तो ये यहाँ पर ये जो रखी है स्टेटमेंट, तो इसको सॉल्व करके क्या आएगा आंसर। ठीक है, तो सी एट सी फाइव यहाँ ब्रैकेट लगा है, फिर ए है, फिर सिक्स सी सिक्स, फिर बी टू है। अब यहाँ पर सी का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई है, ए का मतलब क्या है, प्लस है, सी का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई है, और बी का मतलब क्या है, माइनस है। ठीक है, तो सबसे पहले हम ब्रैकेट वाले को सॉल्व करेंगे, तो 8 को 5 से गुना करा 40, फिर ये प्लस, फिर 6 को 6 से करा 36 माइनस 2, तो ये हो जाएगा 76 माइनस टू इक्वल टू 74, इसका करेक्ट आंसर हो गया। अगला देखते हैं, अगले में बोला है कि अगर हम how the pattern would appear when the transparent sheet is folded at the dotted line, अगर डॉटेड लाइन से हम इसको फोल्ड कर दें, ठीक है, इसको हम इस तरह फोल्ड कर दें तो हमारे पास कौन सी फिगर बनेगी, तो यहाँ पर जो फिगर बनेगी वो सेकंड वाली होगी। ठीक है, तो अगला देखते हैं। नेक्स्ट है जिस तरह से भारी चूक से त्रुटि संबंधित है उसी तरह से रोष किससे संबंधित है, तो ये है क्रोध से संबंधित। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर बोला है what will be the next term in the following series. तो यहाँ पर ये जो सीरीज दे रखी है हमें बताना है कि इसके नेक्स्ट टर्म क्या होगी। ठीक है, तो यहाँ पर जे पी बी है, उसके बाद दे रखा था एन टी एफ, फिर दे रखा है एस वाई के। आप पूछा है नेक्स्ट टर्म क्या होगी। ठीक है, तो देखिए जे के बाद क्या दे रखा है, यहाँ पर एन दे रखा है, तो ये कितना प्लस हो रहा है, फोर प्लस हो रहा है, मतलब जे के बाद अगर हम अगले टर्म देखें चार प्लस फोर करके तो एन आएगा, फिर एन में अगर मैं देखूँ प्लस फाइव करके तो हमारा एस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ चार था, फिर पाँच हुआ, फिर अगला क्या होगा हमारा प्लस सिक्स, और प्लस सिक्स पे क्या आता है, वाई आता है, ठीक है। तो पहला जो होगा वाई होगा, तो ऑप्शन में अगर आप डायरेक्टली देखें तो वाई सिर्फ एक में ही है, तो ऑप्शन नंबर वन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगले में बोला है कि Naidu fitness club gives thirty percent concession in the monthly fee those belong to the any of the following category. अब जो ये फिटनेस क्लब है वो तीस परसेंट का कंसेशन देता है अगर वो इनमें से किसी में भी बिलोंग करता है। फर्स्ट है college student of the age nineteen to twenty six, unemployed youth of age twenty five to forty, senior citizen of the age fifty years and above, C serviceman, ex serviceman of police defence force, son and daughter of donor founder of the fitness club. तो अगर इनमें से भी कोई भी चीज़ पाई जाती है तो उसको तीस परसेंट का कंसेशन मिलता है। अब आगे बोला है, ठीक है, तो यहाँ पर बोला है she is a forty fifty two year old, fifty two year old है तो ये सीनियर सिटीजन हुआ, तो इसे कितना कंसेशन मिलना चाहिए, थर्टी परसेंट, ठीक है। तो छः हज़ार का अगर मैं तीस परसेंट निकालूँ तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा अठारह सौ रुपये, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला बोला है choose the odd figure in the series, तो हमें बताना है ऑड फिगर कौन सी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर ये सर्कल है, ऊपर एरो है और यहाँ पर नीचे की तरफ है, इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर भी ऊपर है और ये नीचे है, और यहाँ पर ये ऊपर है, फिर ये नीचे है, ठीक है। और अगला यहाँ ऊपर था, फिर ये इस तरफ आया, फिर ये ऊपर हो गया, और नेक्स्ट में ये इस तरफ आना चाहिए था लेकिन ये ऊपर हो गया है तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ये था हमारा reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.